दोस्तों नमस्कार, हम आपके लिए एक फिर से लेके आए हैं एक motivational story जो हमें बताती है safalta ka rahase, हमें सफल कैसा होना है अपनी ज़िंदगी में। ये कहानी भी हमें उसी रास्ते पे लेके जाती है और इसका भी हमारा वही एक हमारा जो सारांश निकलता है, हमें सफलता कैसे प्राप्त होती है। तो कहानी स्टार्ट करने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, आप हमारी वीडियो देखें जो हमने अब तक बनाई है और कमेंट कर बताइए उसके बारे में आपको क्या हमारी राय है, ताकि हम अपनी कहानी को वैसे ही इम्प्रूव कर सकें। चलिए हम आगे चलते हैं अपनी कहानी की तरफ। ये स्टोरी है एक लड़के के बारे में और एक पत्थर। सो, एक बार एक की बात है, एक लड़का था, नाम था उसका राजू। एक दिन राजू सुबह टहल रहा था, तभी उसकी नज़र एक छोटे से पत्थर पड़ी। जैसे ही राजू ने उस पत्थर को देखा, छोटा छोटा सा गोल सा पत्थर था, अच्छा था, था। उसने उठाया और जितने ज़ोर से फेंक सकता था उसने फेंका। पत्थर एक दो बार उछला और कुछ दूर जाकर गिर गया। सूरज को चकित हुआ। उसने फिर अभी तक कभी ऐसा नहीं देखा। उसने फिर से कोशिश करने का फैसला किया। इस बार पत्थर को और ज़ोर से फेंका। इस बार पत्थर पहले से थोड़ा अधिक दूर जाके रुका और उसको अच्छा सा लगा, यार ये तो बहुत अच्छी बात है, मतलब और थोड़ा दूर चला गया, मतलब उसने सोचा नहीं था इतने दूर जाएगा। उसने फिर क्या किया, फिर पत्थर फेंका, इस बार और दूर और ज़ोर से फेंका। प्रत्येक बार फेंकने पर पत्थर थोड़ा और दूर जा, जाता रहा। इस मतलब ये उसने हर बार उसको लिया, पत्थर फेंका, जोर और जोर लगाया, फेंका, वो थोड़ा और दूर दूर जाके गिर गया। फिर उसको फिर गया, फिर उसने उठाया, फिर पूरी जान लगा के फेंका, कुछ और गया। तो एक बार ऐसा आया कि उसने मतलब फेंका तो इतने दूर जाके गिरा कि उसको मतलब दिखाई नहीं दिया कहाँ जाके गिरा। तो राजू सोचने लगा, वो बैग एक जगह बैठ गया और सोचने लगा कि अभी क्या हुआ था। उसे एहसास हुआ कि एक छोटा सा पत्थर केवल इसलिए इतनी दूर तक जा सका क्योंकि उसने उसे ऐसा करने की शक्ति दी थी। उसने जितनी ज़ोर से पत्थर को फेंका था वह उतनी दूर तक गया। तो उसको एहसास हुआ राजू को, यही सिद्धांत उसके जीवन पर भी लागू होता है। यदि वह महान चीज़ों को हासिल करना चाहता है तो खुद को ऐसा करने की शक्ति देनी होगी। उन्हें अपने लिए चुनौतीपूर्ण लक्ष्य हासिल लक्ष्य निर्धारित करना होगा और उसे हासिल करने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी।
उसने खुद से वादा किया कि वह अपने सपनों को कभी नहीं छोड़ेगा, वह कड़ी मेहनत करते रहेंगे और खुद पर विश्वास करना ही कभी नहीं छोड़ेंगे। वह जानता था यदि उसने ऐसा किया तो वह सब कुछ हासिल कर लेगा जो उसे ठाना है। तो हमें इस कहानी से क्या सीख मिलती है? हमें इस कहानी से सीख मिलती है, आप जो भी ठान लेंगे उसे हासिल कर सकेंगे, बशर्ते आप खुद पर विश्वास रखें और कभी हार ना माने। जितनी मेहनत करोगे उतने ही आगे बढ़ेंगे। इसके लिए चुनौतियों को लक्ष्य हासिल करने कभी ना डरें, खुद पर विश्वास रखें और अपने सपनों को ना छोड़ें। सो ये थी हमारी एक छोटी सी कहानी। सिंपल सबक ये है कि अगर आपको अपना लक्ष्य पूरा करना है, जितनी ज़ोर से उस लक्ष्य को या जितनी मेहनत से उस लक्ष्य पर काम करेंगे, उतना ही जल्दी या उतने ही स्पीड से आप अपने लक्ष्य को हासिल करोगे, चाहे वो लक्ष्य कितना ही कठिन हो। सो हमें भी अपने हासिल करने के लिए या हमें भी सफलता हासिल करने के लिए हमें ऐसे ही अपने लक्ष्य पे उतनी ही एकाग्रता के साथ मेहनत करेंगे तो हम हमेशा सफलता को पालेंगे। तो ये एक अभी एक सफलता का रहस्य है। तो कैसी लगी आपको हमारी कहानी, हमें कमेंट करके बताइए ताकि हम अपनी कहानी को और अच्छा बना सकें। और अगर आप हमारे चैनल Pinki suvichar पे नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और आप इसे शेयर करिए अपने प्रियजनों के साथ में, अपने परिवार के साथ में, अपने दोस्तों के साथ में। आपकी इसी तरह सपोर्ट के साथ रहे, रहेगा, रहे, मिलता रहेगा हमें और हम आपके लिए ऐसी अच्छी अच्छी कहानियाँ लाते रहेंगे। तो आज के लिए धन्यवाद।